Good morning students, आज की वीडियो में हम करेंगे पैराग्राफ, और वो पैराग्राफ जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आता है और उसमें से जो भी क्वेश्चन होते हैं उस पैराग्राफ में से हमें उनका आंसर देना होता है। तो सबसे पहले हमें इसके लिए पैराग्राफ पढ़ना होगा, और पैराग्राफ एक बार में समझ में नहीं आए आपको तो दो बार, तीन बार, कितनी बार भी आप पैराग्राफ को अच्छे से पढ़ो और उसको समझो, फिर आगे क्वेश्चन आंसर उसके दे सकते हो। तो इससे पहले अपना
आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन अवश्य ही प्रेस कर लेना ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो के बाद में यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर देना ताकि और स्टूडेंट्स भी इसका फ़ायदा उठा सकें। चलिए अपना पैराग्राफ शुरू करते हैं। तो it is strange that ducks mostly swim in the water though their feathers keep dry. तो वो कह रहा है कि ये बड़ी विचित्र बात है कि डक्स सब लगभग अधिकतर समय पानी में ही तैरती रहती हैं, लेकिन उनके जो पंख होते हैं वो फिर भी सूखे होते हैं। भाई पानी में होने के बाद तो गीले होने चाहिए ना, लेकिन डक्स के जो फेदर हैं वो उनके पंख गीले नहीं होते, वो सूखे ही रहते हैं। They swim in water for long hours and sometimes plunge into water, but the feathers still keep dry. Way long hours, लंबे समय तक, कई कई घंटों तक पानी में तैरती हैं, एंड समटाइम्स कभी कभी प्लंज, प्लंज मीन्स डुबकी मारना, इनटू वाटर पानी के नीचे डुबकी भी लगा देती हैं, but the feather still keep dry, परंतु उनके पंख फिर भी सूखे ही रहते हैं। यानी कि पानी में पूरा डूब जाते हैं, डुबकी लगा जाती हैं, लेकिन फिर भी उनके पंख सूखे ही रहते हैं। What is the secret of it? तो इसका रहस्य क्या है, इसका गूढ़ रहस्य क्या है, कि इसके पीछे लॉजिक क्या है कि क्यों ये सूखे रहते हैं। There is a small oil lamp produced in the root of the duck's tail. तो डक की जो टेल होती है, पूंछ होती है, उसमें उसकी जड़ में, यानी कि जहाँ से पूंछ शुरू होती है वहाँ पे एक पार्ट होता है जहाँ से कि तेल प्रोड्यूस वो करती है, उसमें से तेल निकलता है जो कि उनकी फेदर्स के ऊपर फैल जाता है। The duck expels oil by pressing his limb which spread over their feathers. अब वो कह रहा है कि डक्स जो कि ऑयल उसके लिम्ब से निकलता है उस ऑयल को अपने फेदर्स पे, अपने पंखों पे फैला देती है ताकि वो सारे के ऊपर वो डक्स का जो ऑयल है वो सारे पंखों पे फैल जाए। Generally all the birds have this oil produced limb but it is well developed in an aquatic animals. कह रहे हैं कि जनरली प्राय सभी जो पक्षी होते हैं उन सभी में यह अंग होता है जो कि ऑयल प्रोड्यूस करता है, जो कि तेल वहाँ से निकालता है, यानी कि जहाँ से तेल निकलता है वो अंग होता है। लेकिन यह केवल एक्वेटिक एनिमल्स जो जलचर हैं उनमें ही अधिक रूप से अच्छी तरह से वो डेवलप होता है, विकसित हुआ होता है वो अंग, वहाँ ज़्यादा वो निकलता है ऑयल। यानी कि जो जलीय जीव होते हैं उन जीवों में यह अंग जो ऑयल प्रोड्यूस करता है, जो ऑयल निकालता है, वो वाला अंग अच्छे से विकसित होता है, बाकी सभी में उतना ज़्यादा विकसित नहीं होता। There is no sweat produce limb in the bird. और बर्ड्स में पसीने आने वाला, जिस अंग से पसीने आते हैं वह अंग अधिक विकसित नहीं होता, वो विकसित नहीं होता क्योंकि पक्षियों के पसीने नहीं आते। हम ह्यूमन बॉडी में आता है ना, उनमें पसीने आते हैं, लेकिन बर्ड्स के पसीने नहीं आते। जानवरों के, मनुष्यों के पसीने आते हैं, पक्षियों के पसीने नहीं आते क्योंकि उनमें ये अंग होता ही नहीं है। तो इस पैराग्राफ में हमने क्या देखा, हमने डक्स के बारे में जाना कि वो पानी में तैरती हैं फिर भी उनके पंख गीले नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि उनकी टेल्स के बैक में एक ऐसा लिम्ब होता है जो कि ऑयल प्रोड्यूस करता है, और यह सभी बर्ड्स में होता है, लेकिन बर्ड्स में ये ज़्यादा विकसित नहीं होता, वो ऑयल ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं कर पाते। और जो जल में रहने वाले जीव हैं उनमें सभी में ये ज़्यादा मात्रा में अच्छी तरह से डेवलप हुआ हुआ अंग होता है, वो तेल प्रोड्यूस कर लेते हैं। अब ना कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, उनकी मीनिंग देख लेते हैं। स्ट्रेंज, स्ट्रेंज मीन्स होता है विचित्र। स्विम, स्विम मीन्स तैरना। फेदर्स पंख। प्लंज, प्लंज मीन्स होता है डुबकी लगाना। और सीक्रेट, सीक्रेट मीन्स रहस्य, कोई गुप्त बात जिसके बारे में पता न हो। लिम्ब, लिम्ब होता है पार्ट यानी कि अंग। प्रोड्यूस्ड, प्रोड्यूस्ड उत्पन्न करना। एक्सपेल, एक्सपेल मीन्स निकालना, छोड़ना, यानी कि कोई चीज़ उत्पन्न करना। और स्प्रेड फैलाना। जनरली, जनरली मीन्स होता है प्राय। एक्वेटिक, और एक्वेटिक एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो जल में रहते हैं, यानी कि जलीय जीव। और स्वेट मीन्स होता है पसीना। तो ये डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे थोड़े इस पैसेज में आए थे, उनके हिंदी हमने बता दी है। तो पैराग्राफ को 2-3 बार अच्छे से पढ़ो और फिर अपना क्वेश्चंस के आंसर दो। तो अब देख लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। और पहला क्वेश्चन अपने पास होगा the above passage, जो पैसेज हमने पढ़ा है, जो पैराग्राफ अभी पढ़ा है उसकी बात कर रहे हैं। Describe about a ducks, duck की किस क्वालिटी के बारे में यहाँ पे बता रहा है। इसमें कह रहा है sweet limb, Oily feather, oil limb, secret of remaining dry. तो इनमें से किसके बारे में बताया है यहाँ पे? भाई पसीना छोड़ने वाला अंग या ऑयली फेदर्स के बारे में बताया है, या ऑयल प्रोड्यूस करने वाले लिम्स के बारे में बताया है, या फिर सूखा रहने का सीक्रेट बताया है। तो इस पैराग्राफ में सूखा रहने का सीक्रेट बताया किस तरह से डक के फेदर्स सूखे रहते हैं। तो अपना लास्ट वाला ऑप्शन फोर्थ, जो ऑप्शन है फोर्थ, वो राइट आंसर इसका होगा। अगला क्वेश्चन अपने पास है, the peculiarities of ducks is that they, कि डक्स की खासियत, डक की एक विशेषता यह है कि वे, पिक्यूलरिटी मीन्स होता है खासियत, विशेषता। तो क्या विशेषता है? ऑप्शन 1 में है can swim for long, लंबे समय तक तैर सकती है। Can swim very fast, बहुत तेज गति से स्विम कर सकती है, तैर सकती है। Can plunge quickly, और जल्दी से डुबकी लगा सकती है। Can remain dry in spite of swimming in the water, पानी में तैरने के बावजूद भी सूखी रह सकती है। तो कौन सी विशेषता के बारे में बताया गया? कौन सी? यही कि can remain dry in spite of swimming in the water, यही अपने इसमें बताया है। तो फोर्थ ऑप्शन अपना राइट आंसर है। The oil limb of a duck is, duck के जो ऑयल लिम्ब है वो कहाँ पे है? On his back, on its feather, on its tail, on its feet. तो बैक में होते हैं, पंख में होते हैं, या टेल के पास होते हैं, कहाँ पे होते हैं? तो यहाँ अपना राइट ऑप्शन रहेगा सेकंड नंबर, और ये है इन इट्स टेल, इसकी टेल में होता है वो लिम्ब, ठीक है ना, फेदर में, बैक में या फिट में नहीं होता। सेकंड ऑप्शन अपना राइट ऑप्शन है। The oil limb of a duck is in its tail, इसकी टेल में ये होता है। चलो अगले देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन अपने पास है what is secret of it, ये इसका क्या सीक्रेट है? सीक्रेट मीन्स होता है रहस्य, इसका क्या रहस्य है कि भाई किस चीज़ का, कौन सी चीज़ का रहस्य आगे पूछेगा। Which action of a duck is represented by these words, तो इन वर्ड्स के द्वारा डक्स की किस क्वालिटी की बात की गई है? तो कौन सी की? स्विमिंग की, स्विमिंग मीन तैरना, प्लंगिंग की, प्लंगिंग होता है क्या होता है? डुबकी लगाना, रिमेनिंग ड्राई सूखा रहना, या remaining in water for a long time लंबे समय तक पानी में रहना। कौन सी यहाँ पे क्वालिटी के बारे में बात की है? तो यहाँ पे बात की है रिमेनिंग ड्राई, सूखा होने की बात कही है ना इसमें अपने पैराग्राफ में। हाँ, तो अपना थर्ड ऑप्शन
राइट ऑप्शन होगा। The oar limb is, oar limb है क्या है? Not developed in all birds, not found in all ducks, not found in all birds, well developed in only some ducks. तो देखो कह रहा है कि not developed in all birds, all birds में डेवलप्ड नहीं होता, या सेकंड ऑप्शन में है not found in all ducks, सभी डक्स में नहीं पाया जाता, या फिर not found in all birds, सभी बर्ड्स में नहीं पाया जाता, या फिर well developed in only some ducks, की कुछ डक्स में ही डेवलप होता है। ऐसा है क्या? नहीं, सभी डक्स में डेवलप होता है। लेकिन पहला जो ऑप्शन है not developed in all birds, सभी पक्षियों में डेवलप्ड नहीं होता, पाया तो जाता है लेकिन वेल डेवलप्ड उन बर्ड्स में होता है जो कि जलीय हैं, जो जल में तैरते हैं, जल में रहते हैं। तो अपना राइट ऑप्शन रहेगा फर्स्ट ऑप्शन। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर
और चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी बच्चों का इससे बेनिफिट हो सके। Thank you.